कि हलो गाइस सो अगेन वेलकम यौल तो देनेक्स लेक्चर आफ पाइथान सिरीज जहां पर हम बात कर रहे थे अभी तक इन्पूट के बारे में है ना कि हाउ टू यूज इन्पूट आउटपूट मैथट इन पाइथान तो प्रिविएस लेक्चर में इन्पूट मैथट के यूजे अब अपनाते हैं यहांपर हाऊव टूछ फॉष्ट प्रिंट मेथे इन पाइथों विद दीफरेंट फेस के आपको को पाइथोन में बेप्रिंट मेथा रिखें अलगलक तरीकが से और हाफ प्रिंट मेथड और को यूज करना चारे तन हाव् वी यूस प्रिंट म maximum people get benefited you know this is a completely free course और मैंने आपको पहले भी बोला है कि इस पूरे python course का study material भी फ्रीली डेटा फ्लेयर की website पर available है जिसकी लिंक आपको इसी वीडियो में नीचे शेयर की गई है प्लीज डेटा फ्लेयर की वेबसाइट पर जाके उस study material को भी यूज करें refer करें अपने friends को ताकि maximum लोगों को interview clear करने में परेशानी ना हो जैसे आपको नहीं होने वाली है यह मेरी शॉर्टी है ठीक है चलिए तो बात करते हैं print method के बारे में कि how many ways we use print method in python के से हम print method को यूज करेंगे let's think simply अगर हम बात करें suppose यदि मेरे पास डेटा है और अगर मुझे integer type की values को print करना है ओके तो इसका simple साथ तरीका क्या है जैसे अगर मान लो आपने लिखा c equal to a plus b a key value 10 है b key value 20 है अगर बुझे value print करना है तो मैं या तो इसको ऐसे लिखूंगा या मैं लिखूंगा print value या edition edition is c ठीक आप simply ऐसा लिखोगे a key value 10 है b key value 20 edition is c पर आप समझना हमेशा print statement में हम इस चीज को ध्यान रखते हैं कि आप जब data print कर रहे है जब आप data print कर रहे हैं जब आप डेटा प्रिंट कर रहे हैं जो भी आपके प्रोग्राम का output देख रहा है उसको clearly समझ में आना चाहिए क्या बोलना क्या चाह रहें आपने बोल एडिशन is 30 तो he got confused की एडिशन किसका है मतलब आपने तो value fix की हुए न आपने तो दो number fix कर दिए तो print करते time अगर में यही output देता edition of 10 and 20 is 30 तो शायद result थोड़ा proper समझ में आता बास समझ में आ रहे है ठीक है तो यदि आपको लगता है कि Python में आपको data थोड़ा formatted वे में print करना है we want to print a data in formatted वे ठीक तो formatted के लिए हम python में formatted string use करते हैं we have a formatted string in python to which we are going to use with print statement can print statement में data formatting करने के लिए there are number of ways in Python to format your data again one of the best option is formatted string to formatted string को use करके हम python में किस तरीके से data print करेंगे okay what print method का syntax actually formatted string पहले तो यह कि print method का syntax क्या है और print method कितने तरीके से data print करेंगे using this formatted string okay top print method जो है आप देखे इसका syntax क्या है first whatever the data you want to print that you have to write is keyboard there is an option called separator okay and then there is an option called end मतलब आपको data कौन सा प्रेंट करना है ठीके उस डेटा के बीच में अगर आप कुछ सेपरेटर यूज करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं and how you can end your data आप अपना data and कैसे करना चाह रहें ठीके मतलब डेटा तो print करना ही है पर डेटा के साथ आप सेपरेटर को भी यूज कर सकते हैं और आप डेटा एंड भी कर सकते हैं अब यह सेपरेटर और एंड का मतलब क्या है आई शो यू फिर मैं फॉर्मेट इडिस्टिंग पर आता हूं यह संटेक्स की डेटा के साथ आप सेपरेटर और एंड को कैसे यूज करो कि तो सपोस अगर हम बात करें यदि मेरे पास है अभी में स्कॉट आप क्यों कि फॉर्म इडिस्टिंग आपन दो मिनट में आते हैं पहले आप इसको संट रहें एक वल्टू सपोस हंड्रेट बीक वल्टू सपोस 20 we have this data equal to 100 be equal to 20 एक क्लीर है अभी अब यदि मैंने लिखा कुछ इस तरीके से प्रिंट समझ ना धिहां से प्रिंट वाल्यू इस वैल्यू इस एक कॉम अभी अभी मैंने इस लिखा वैलू जैकम भी मताइव और विकी जो वैलू है इसके बीच में मुझे इस तरीके से कॉलन चाहिए आई लघड कॉलन इन दिस तुब तो इसके आगे मैं कैई कहूंगा कॉमा इसेपरेटर एकवल टू डबल कोट मेट कॉलन कॉमा सेपरेटर एकवल तू डबलकोट सफेड कॉलन तो जितनी वैलू आपकी प्रिंट होंगी उन सारी वैलू के बीच में मुझे कुछ इस तरीक इस तो जब भी आपको दो वैलू के बीच में सेप्रेटर चाहिए दिन वे अप्शिन इस प्रेंट मैथट सेप्रेटर और यदी आप चाहते है कि आप जब डेटा मतलब यह च्वाइश की बात है आपको यूज करना है या नहीं दाडिज यूर विश बट पाइटों इस and there is a method option called and equal to and equal to this and and separate are basically used with print statement and equal to and this one so now whatever the data you write in the end that will print end of this thing we apply about output case I have value is some ajna value is value of a and b and that is hundred but in between this two there is a separator one and the end you will get this line so this is what the syntax of print method in Python कि जब भी Python में आप डेटा प्रिंट करेंगे we have an option separate end but it is it is not compulsory that you can use it बतलब आपको करना ही है इसा नहीं है यह आपकी वीशे आप इसको यूज करना चाहते है यह नहीं करना चाहते है अगर आपको यूज करना है जन पाइटान ने आपको option दिया है ठीक तो यह तो एक तरीका हुआ डेटा को प्रिंट करने का ओके लेकिन अचा सेपरेटर एंड आपकी अपनी चोईज आप क्या रखना चाहते है ठीक मैंने कॉलन लिखाए बट यूर्विस और अभी मैं एंड का एक और यूज आपको बदाऊंगा कि विदे आपके प्रिंट को फॉर्मेट करता है जैसे अगर मैंने आपसे बूला कि मुझे दो नंबर को एड करना है ठीक और जो रिजल्ट है अभी मैं फिलाल सिंपल ले लेता हूं चलो एक वल्टू 500 बीक वल्टू 220 अब मैंने आप से बलाविंग दोनों की वैलू मुझे प्रिं अधिशन अधिशन और फिफ्टी एंड 20 इस 70 तरी 500 इन चलो इसको 50 ले तो अधिशन ओ 50 एंट 20 इस 70 अब यह ए और बीकी वैलू अभी तो चलो में इस फिफ्टी ट्वेंटी लिखिए फाब बोलो के सरे तो डारेक्ली प्रिंट कर देंगे अगर यह वैलू में यूजर से इंपूट लेता हूं सपोस्थ इस इंट इंपूट एंटर फिर्स नमबर भी एक वल्टू इंट इंपूट एंटर सेकंड नमबर यह मैंने इस लिए लिए है ताकि आपको यह पता चले कि पॉस्ट वैलू चेंज भी हो सकती ही मतलब आब यह तो इंपूट है यूजर जो the value of a here I want the value of B and this is value of C but the moody's stinky formatting karna in between is stinky beach when was a data chai then and chai a phir b key value chai a then is chai a then 70 chai a okay to your the app excuse me yeah the up history case a up a result to print karna chara okay so in Python we have a choice and we have a formatted string called something like this percentage d to a percentage I this both formatted string but love jaha be up for in sticky value print karna hai a directly a or b tonalik saktana okay there the app on a tank you have co beach my intake value print karna is a man abhi likhada to add that line you have to use percentage the or percentage I this both is used for integer type of data is a be up for integer type key value print karna hai we have a choice percentage the or percentage I got it then after then after you're the apple at the heck you have to pass data flow type ka hai then we'll go for percentage f percentage f for float value map was some data develop some do formatted string MATLAB desire called formatted string MATLAB data co format currently these are these are the character which we are going to use in print these are the character which we are going to use in print the yellow character hey jinko hum print may use carrying a so that how am I resting go up nice up say format car certain the percentage d and percentage I for integer percentage f for float value percentage s for string together so these are some of the special character given by Python one for format this string percentage the percentage I percentage f and percentages this both for integer float and string okay so abhi haparab dekho tkis tariqa some data key formatting kareenge sa maja na dihaan se or is ka syntax kya hai maan logger manalika c equal to a plus b or agar mujhe result print karna hai so now you can write in this way edition edition of percentage d and percentage d is percentage d the addition of percentage d and percentage d is percentage d comma percent percent but will be a syntax over in a percent bracket may a comma b comma c what's up sorry there is no comma here directly you can write double quotes take and then percent then percent inside a bracket a comma b comma c jama is a statement ko pahle up a simple but I don't actually formatted is think I say I'm going to read it even a salika value of percentage d is comma percentage a sorry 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 comma pahle up is line coach for a palace go some job percentage a okay so what exactly the meaning of this statement give value of as it is print hooga and inside this percentage d it will print the value of a tomo j output camera value of a a key value manlo up an enter key hey 50 b key value up an enter key him on loss 20 to a key value to a 50 value of a 50 top output camera value of 50 is something like this it will print the value of this variable a but here you have to use common a hiya sorry there is no comma here you have to use percentage take to up of a cco concept code hand me rake a grab what's up up message oh honey give me for what I do not compare the things course is card now looking for yalla jati in what choki video see background say I have to grab see background so I have to apply a percentage the percentage if see maybe hotel but here we have another percentage eyes also therefore integer okay about the who is the मतली अदिशन अदिशन के व्लेटेशन हो गा इस अनी मली को यहो गा एक एक बैलू मिलेगी हुछ परॅनाटेजी के जागा बी की विल्ट थर्ट हर पर सेन्टेज टिक की जुक्र हर ची के है लोगो so what exactly output आलगेट इरी इशन और फिर्स्टेशन थी डा इस मरत iPhone 50 END second percentage D suppose 20 is third percentage D is 70 so now it is a proper output edition of 50 and 20 is 70 got my point to JV Q percentage DQ because we have a data of type in the integer similar way a percentage detail a percentage I could be use kar sakti you can also use percentage I here to get local percentage I really a deal area don't know valid and take it or you're this same questionnaire of data flow type can you have to do internal a kid of float value in the area in TK Jaga Co type casting float say car napolei get to us case my money edition get clear war edition of two number using intervalo take or percentage D or percentage I link in other suppose same concept it like in many of type battle the amount of cool count this is what edition of two floating number to the float number quiet Karna this is a equal to float this is be equal to flow type casting key float my curly edition are yeah are we have a Calico a percentage F here we are going to use percentage F now syntax average percentage F to our Garman operated at the at 10.9 20.3 so you'll get result 30 point something to be result I got covered proper output case a I got the proper output would be addition of as it is is percentage F K Jaga up for a key value and B key value and C key value to you'll get there is an addition of suppose up to do value the hair 20.13 or 10.17 19 so you'll get addition of 20.13 and 10.19 is or do we are a 30 point something to some of my upper percentage F K Jaga use a percentage Dika use a percentage I and similarly if you have a string so you'll go for percentage s so this is how we format this thing kid of BM a print kill print statement key formatting karna hai to for formatting this data we are going to use this formatted string to Python may you just never sign manually can a percentage D percentage I percentage I percentage I percentage F percentage is in Sabi coham kia both and these are formatted string your Python making a formatted string clear hey so much maya K how to print the data okay so I hope you guys can understand this concept or a post some of a formatted string what happens what is formatted string in Python and how we can print the data in different manner so let's go to the next class with the new concept with the new concept with the new concept where we are talking about this is something else that we are interested in concepts right so if you are interested in the next class with the new concept with the new concept that you have to be a challenge and you can see the new concept of the new concept of the new concept that you can see झाल झाल